Hello students, good morning. How are you? Students, आज एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चन 7, 8, 9, 10, 11, 12 सॉल्व करेंगे आज हम ये। और क्वेश्चंस 1, 2, 3, 4, 5, 6 सॉल्व कर चुके हैं लास्ट लेक्चर में। ओके, तो आज स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 एक्सरसाइज 1.2 का। ओके, तो क्वेश्चन है कि a merchant had 78,592 रुपये with her. She placed an order for purchasing 40 radio sets at 1200 रुपये each. How much money will remain with her after the purchase? Okay, कहने क्वेश्चन ये है कि एक मर्चेंट है, एक व्यापारी है, उसके पास 78,592 रुपये हैं टोटल रुपये उसके पास हैं प्रेजेंटली, और वह क्या करना चाहता है, 40 रेडियो सेट्स खरीदना चाहता है, और एक रेडियो सेट का प्राइस जो है वो 1200 रुपये है। ओके, तो अब क्वेश्चंस में ये पूछ रहे हैं, क्वेश्चंस में ये पुटअप कर रहे हैं कि how much money will remain, उसके पास कितने रुपए बचेंगे परचेज करने के बाद। ओके, परचेज करने के बाद उसके पास कितने रुपए शेष बचेंगे। तो क्वेश्चन सॉल्व द क्वेश्चंस। तो cost of the one radio, cost of the one radio तो 1200 रुपये, कॉस्ट ऑफ 40 रेडियोज। ओके, तो जैसे एग्जांपल की बात करते हैं हम इसका, जैसे एक पेन, एक पेन 5 रुपये का है, तो 7 पेन कितने होंगे। इस तरह क्वेश्चन हमने सॉल्व किए थे पहले थर्ड क्लास में, फोर्थ क्लास में आप लोगों ने सॉल्व किए होंगे। तो 7 की मल्टीप्लाई 5 से करेंगे। ओके, तो इसी तरह 1200 की मल्टीप्लाई 40 से करेंगे, कितना आएगा, 48,000। Total money with merchant, merchant के पास कितने रुपए हैं टोटल, तो 78,592 रुपये हैं। मनी स्पेंड बाई हर, उसने कितने रुपए खर्च कर दिए रेडियो सेट खरीदने में, 48,000। तो 78,592 में से 48,000 सब्ट्रैक्ट कर दिए, कितने बचे, मनी लेफ्ट विथ हर, उसके बाद कितने रुपए बचे, तो 30,592। तो therefore 30,592 will remain with her after the purchase. Okay, तो क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व कर चुके हैं, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं हम लोग। तो a student multiplied seven thousand two hundred thirty six by sixty five instead of multiplying by fifty six, by how much was his answer greater than the correct answer. एक स्टूडेंट था, सही है, उसको मल्टीप्लाई करनी थी कितने से, उसको मल्टीप्लाई करनी थी फिफ्टी सिक्स से, लेकिन उसने गलती से मल्टी-, मल्टीप्लाई सिक्सटी फाइव से कर दी। ओके, सिक्सटी, सिक्सटी फाइव की seventy two, seven thousand two hundred thirty six की सिक्सटी फाइव से कर दी। तो ये कह रहे हैं क्वेश्चंस में गलती से जो मल्टीप्लाई कर दी, उसके बाद जो सही क्वेश्चंस किया, जो गलत क्वेश्चन किया, उन दोनों का डिफरेंस में क्या है, उन दोनों का डिफरेंस क्या है आंसर में, तो हमको ये शो करना है। ओके, तो मल्टीप्लाइंग सभी जानते हैं कि seventy two, seven, seven two three six की मल्टीप्लाई सिक्स फाइव से की। ओके, और इध-, इधर करेक्ट आंसर, हाँ सॉरी ये रॉन्ग आंसर है। रॉन्ग आंसर क्या है कि स्टूडेंट्स को मल्टीप्लाई करना थी फिफ्टी सिक्स है, लेकिन उन्हें सिक्सटी फाइव से की है, तो हमने जो गलत मल्टीप्लाई की है, जो रॉन्ग मल्टीप्लाई की है, उसको भी सॉल्व किया, और जो राइट यानी करेक्ट मल्टीप्लाई की है हमने उसको भी सॉल्व किया। ओके, दोनों को सॉल्व किया हमने, और दोनों को सॉल्व करने के बाद, दोनों को सॉल्व करने के बाद इसकी, इसकी मल्टीप्लाई से की तो four seven zero three four zero इतना आया, और फिफ्टी सिक्स से मल्टीप्लाई की सेवन टू थ्री सिक्स की तो कितना आया four zero five to one six, और दोनों का डिफरेंस कितना है तो हमने डिफरेंस यहाँ फाइंड कर लिया। ओके, तो इस तरह से क्वेश्चन हमने सॉल्व किया इसको। तो क्वेश्चन हमारा सेवन और क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व होता है यहाँ। अब क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्वेश्चन नंबर नाइन ये है स्टूडेंट्स कि to stitch a shirt, okay, to stitch a shirt two metre fifteen centimetre cloth is needed. Out of forty metre cloth how much many shirts can be stitched and how much cloth will remain. Okay, तो क्वेश्चंस में ये कह रहे हैं कि एक शर्ट को सिलने के लिए, एक शर्ट को स्टिच करने के लिए टू मीटर फिफ्टीन सेंटीमीटर जो है कपड़ा, जो क्लॉथ है वो चाहिए, और टोटल जो कपड़ा है हमारे पास, जो टोटल, अ, लेंथ है कपड़े की वो है फोर्टी मीटर। ओके, तो कह रहे हैं कि फोर्टी मीटर्स में कितने शर्ट, कितनी शर्ट बन सकती हैं टू मीटर फोर्टीन सेंटीमीटर्स की। ओके, और कितना कपड़ा, कितना, कितना जो है क्लॉथ बचेगा, तो वो हमको भी फाइंड करना है।
तो सॉल्व द क्वेश्चन. तो cloth required to stitch one shirt, one shirt को सिलने के लिए जो कपड़ा चाहिए वो कितना चाहिए, तो टू मीटर फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो हाँ, एक स्टूडेंट्स नोट करने वाला पॉइंट ये है कि यहाँ पर मीटर्स को, यहाँ मीटर्स को सेंटीमीटर्स में चेंज करना होगा। हम क्वेश्चंस को तभी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो टू मीटर्स को सेंटीमीटर्स में किया तो टू की मल्टीप्लाई हंड्रेड की और फिफ्टीन ऐसे लिख दिया। ओके, इनका ऐड किया तो टू फिफ्टीन, तो two, two hundred fifteen centimetre. Okay, length of cloth, total cloth कितना है फोर्टी मीटर, तो फोर्टी की मल्टीप्लाई हंड्रेड्स की तो four thousand centimetre. Okay, number of shirts can be stitched, कितनी शर्ट सिली जा सकती हैं, तो फोर थाउजेंड, ओके, फोर थाउजेंड को डिवाइड किया टू हंड्रेड फिफ्टीन से, तो यहाँ डिवाइड करेंगे हम लोग, डिवाइड कर लेते हैं आप लोग, आप लोग को फोर्थ में थर्ड में बताया गया था, ठीक है। तो इससे इसमें डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर वन थर्टी बचता है। ओके, तो क्वेश्चन है देयरफॉर एटीन शर्ट, यहाँ जो एटीन आया है वो eighteen shirts can be stitch and one thirty centimetre cloth will remain. Okay, इस तरह सॉल्व करेंगे इसको हम। क्वेश्चन नंबर टेन सॉल्व करते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, medicine is packed in boxes each weighing four kilogram five hundred gram. How many such boxes can be loaded in a van which cannot carry beyond eight thousand, नहीं, eight hundred kilogram, sorry, eight hundred kilogram. Okay, तो स्टूडेंट्स वही है, तो the weight of one box, one box का वेट कितना है, four kilogram five hundred gram. तो हाँ स्टूडेंट्स यहाँ पर भी हमने क्या किया है, किलोग्राम को ग्राम में चेंज किया है हमने। ओके, तो यहाँ किलोग्राम को ग्राम में चेंज किया है, तो फोर किलोग्राम को ग्राम में चेंज करेंगे तो फोर की मल्टीप्लाई वन थाउजेंड से कर दी प्लस फाइव थाउजेंड है, तो कितना है forty five thousand. Okay, maximum load can be loaded in van, कि मैक्सिमम लोड कितना लोड हम कर सकते हैं मैक्सिमम, तो एट हंड्रेड किलोग्राम। ओके, तो एट हंड्रेड को चेंज किया किसमें, ग्राम में चेंज किया, तो वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दी एट हंड्रेड की। ओके, तो number of boxes, total number of box कितने आ सकते हैं वैन में, तो टोटल नंबर ऑफ बॉक्स कितने आ सकते हैं, तो हमने इसको डिवाइड किया जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था। ओके, तो फोर्टी फाइव थाउजेंड को मतलब एट एट लाख को, एट लाख में, एट लाख को फोर्टी फाइव थाउजेंड से डिवाइड किया तो उसमें भी ये ये रिमाइंडर बचा और कितने बॉक्स रख सकते हैं, तो कितने box, therefore one seventy seven boxes can be loaded हो गई ओके, तो जब भी इस तरह क्वेश्चन हो तो इसको ऐसे सॉल्व करेंगे। ओके, तो स्टूडेंट्स अब क्वेश्चन नंबर इलेवन सॉल्व करते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर इलेवन सॉल्व करते हैं। तो question number one seven eight nine ten solve कर चुके हैं, अब इलेवन सॉल्व करते हैं। तो the distance between the school and the house of a student's house is one kilometre, सही, eight thousand eight hundred seventy five, sorry eight hundred seventy five metre. Every day she walks, she walk both ways. Find the total distance covered by her in six days. Questions में कहने का मतलब ये है कि एक स्टूडेंट्स है, सही है, उसके घर से और स्कूल की दूरी कितनी है, one kilometre eight hundred seventy five metre, सही है। तो स्कूल से आने में और जाने में, स्कूल से आने में और जाने में सिक्स डेज में कितनी दूरी कवर्ड करती, कवर करती है, तो ओके, तो हमको ये फाइंड करना है। तो distance between school and home, okay, school और होम से, स्कूल और होम से उसकी दूरी कितनी है, तो one kilometre eight hundred seventy five thousand eight hundred seventy five metre है। तो हाँ, यहाँ स्टूडेंट्स बस एक पॉइंट नोट करने वाला ये है कि यहाँ मीटर्स को भी किलोमीटर्स में चेंज कर लिया है। तो इसको हमने कितना है, one point, one point eight seven five kilometre. Distance between home and school तो वन किलोमीटर। देखो बात बताया, जैसे कुल पहाड़ से, कुल पहाड़ से और आर बी पी एस की डिस्टेंस जो है टू किलोमीटर्स है, तो स्कूल से भी कुल पहाड़ की डिस्टेंस टू किलोमीटर्स होगी। ओके, तो वही है कि स्कूल से घर तक की स्टूडेंट्स के डिस्टेंस इतनी है, तो घर से भी स्कूल तक की डिस्टेंस सेम होगी। ओके, डिस्टेंस में नो चेंज। तो total distance covered in one day, तो इन दोनों को ऐड कर लिया है हमने, आने में और जाने में। ओके, ये आने की है जाने की है, दोनों को ऐड कर लिया। Distance covered in six days, तो जो वन डे की, जो वन डे की डिस्टेंस आई है उसके सिक्स डेज से मल्टीप्लाई कर दी। ओके, ये मल्टीप्लाई किया तो इतने किलोमीटर कितने, two twenty two point five zero zero kilometre. Okay, therefore twenty two kilometre five hundred metre distance covered in six days. Okay, ऐसे सॉल्व करेंगे इसको हम। ठीक, question number twelve, question number twelve है कि a vessel has four litres and five millimetre, five hundred millimetre of curd, in how many glasses each of twenty five millimetre capacity can it be filled. Question easy है लेकिन समझने का फेर है, और क्वेश्चंस को अगर समझ जाएं तो सॉल्व करना इतना कठिन नहीं होता है। ओके, तो capacity of curd in vessel, कितनी, कितना, अ, कितना कर्ड आ सकता है, सही है, दही आ सकता है किसमें, वेजल पात्र, एक पात्र है, कटोरा है, उसमें 4 लीटर्स और 500 मिलीमीटर कर्ड आ सकता है। लीटर्स को चेंज किया मिलीमीटर में, मिलीलीटर में, सॉरी मिलीलीटर में, तो 4 की मल्टीप्लाई 1000 से की है, तो इसको ऐड किया 45,000 millimetre, millilitre. Okay, capacity of one glass 25 millilitre, number of glasses can be filled. Okay, तो number of glasses can be filled, कितने गिलास भरे जा सकते हैं वेजल्स में, तो हमने इसको डिवाइड किया किससे, 25 से, 45,000 डिवाइड किया, कितना आया 180। तो therefore 180 glasses can be filled by curd. Okay, ये इसका आंसर है। ओके, तो आज हमने प्रॉब्लम सॉल्व की थी, वो डिवाइड पर, समेशन पर, सब्ट्रैक्शन पर थी। अब नेक्स्ट लेक्चर में एक्सरसाइज 1.2 यहाँ ख़त्म होती है और नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में इससे आगे का हम लोग पढ़ेंगे, स्टडी करेंगे उसमें। और क्वेश्चंस, इन क्वेश्चंस में कोई प्रॉब्लम्स हो तो स्टूडेंट्स आप मेरे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो और उसके लिए मैं क्वेश्चंस का आंसर आपको देने के लिए तैयार हूँ। Okay, thank you students.